बड़ी खबर के साथ शुरुआत कर रहे हैं क्योंकि नॉन स्टॉप कवरेज लगातार चुनावों को लेकर मतदान सुबह सात बजे यानी शुरू हो चुका है और जल्द ही लंबी लंबी कतारें भी नजर आएंगी क्योंकि आज Maharashtra की दो सौ अट्ठासी सीटें हैं। इसके अलावा झारखंड में दूसरे चरण का ये मतदान आज होने जा रहा है अड़तीस सीटों पर। इसके अलावा यूपी की आठ सीटें बहुत मायने रखती हैं और इसके साथ ही देखिए उपचुनाव हो रहा है पांच राज्यों की पंद्रह सीटों पर भी। तो लगातार नजर सभी सीटों पर ग्राउंड जीरो से हमारी बनी रहेगी। मेरे तमाम सहयोगी जो हैं हमारे साथ जुड़े हुए हैं, हर रिपोर्ट हर तस्वीर आपके सामने होगी।
तो सुबह सात बजे से शाम पांच बजे तक मतदान होगा। ये बड़ी खबर नजर बना के रखिएगा। News 24 हर अपडेट पोलिंग स्टेशन से आप तक पहुंचाएगा।
चलिए तो वोटिंग शुरू हो चुकी है।
मतदाताओं को भीतर जाने दिया, इससे पहले किसी को भी जाने की इजाजत नहीं थी।
Maharashtra में क्या तस्वीर है एक बार वो भी दर्शकों को दिखा देते हैं।
देखिए बहुत सारे मत।
Thane सीधा रुख कर रहे हैं मेरे सहयोगी विनोद जगदाले ग्राउंड जीरो से हमारे साथ मौजूद हैं। विनोद दिखाइए पहली तस्वीर, क्योंकि हॉट ठाणा शिंदे की यहां पर साख दाव पर।
देखिए, Thane के कोपरी पांचपखाड़ी चुनाव क्षेत्र में हम मौजूद हैं और देखिए सामने पोलिंग शुरू हो चुकी है। ये पिंक बूथ है। यहाँ पर देखिए महिला साफा बांधकर यहाँ पर जिन्होंने पहली वोटिंग की है उनको वहां पर भेंट वस्तुएं दे रहे हैं। यहाँ पर देखिए अभी भी लाइन लगी है बड़े पैमाने पर। यहाँ पर धीरे धीरे करके लोग यहाँ पर आने वाले हैं। और मैं यहाँ पर बात करूं खास करके इस चुनाव क्षेत्र की, तो लोकसभा में यहाँ पर छप्पन फीसदी वोटिंग हुई थी और यहाँ पर जो Shiv Sena के जो उम्मीदवार थे लोकसभा के, उनको सैंतालीस हजार आठ सौ वोटों की बढ़त यहाँ पर मिली थी। और इस बार ये छप्पन फीसदी वोटिंग जो है उसे सत्तर फीसदी के ऊपर ले जाने के लिए तमाम पार्टी के कार्यकर्ता यहाँ पर लगातार कोशिश कर रहे हैं। आज Maharashtra का काफी अहम दिन है। नौ करोड़ सत्तर लाख वोटर है, एक लाख से भी ज्यादा पोलिंग स्टेशन है, पंद्रह लाख पुलिसकर्मी, पंद्रह लाख ये पोलिंग कर्मचारी है और कई कई कह सकते हैं कि चार से पांच लाख यहाँ पर सुरक्षा बल भी सभी वहां पर तैनात कर दिए गए हैं। Maharashtra का आज का अहम दिन है। दो सौ अट्ठासी सीटों पर ये वोटिंग चल रही है और सबसे अहम यह है कि इस बार पे चुनाव में चाचा भतीजा आमने सामने है, पिता और बेटी आमने सामने है, भाई आमने सामने है, सभी की लड़ाई यहाँ पर हमको देखने को मिली है। बटोगे तो कटोगे, एक है तो सेफ है। यहाँ पर शहरी नक्सलवाद का मुद्दा आया, आरक्षण का मुद्दा आया, इसके बाद ऐसे कई तमाम मुद्दे आए जो इस चुनाव में चर्चा में रहे। आखिरकार जमीन से जुड़े कुछ मुद्दे भी बाद में उठाए गए।
विनोद विनोद यहाँ पे बात भी कीजिए, आखिर यहाँ पर क्षेत्रीय मुद्दे हावी दिखे, जो राष्ट्रीय मुद्दे यहाँ पर पार्टियां उठाती नजर आई या वो हावी नजर आ रहे?
तो सबसे अहम दिन है आज का। आज Maharashtra
बात कीजिए मतदाताओं से।
<clears throat> कुछ लोगों से हम बात कर रहे हैं, वोट करने आए, क्या कहेंगे आप?
जी ज़रूर वोट करना चाहिए, इसीलिए सुबह अर्ली मॉर्निंग आए हैं।
हाँ, क्षेत्रीय मुद्दे उठाएंगे या राष्ट्रीय मुद्दों को उठाएंगे, क्या है वोट करते समय जहन में क्या रहेगा?
दोनों चाहिए।
दोनों चाहिए, दोनों चाहिए।
हाँ, स्थानिक मुद्दे भी और जो राज्य के लिए है वो भी इम्पोर्टेंट है।
अच्छा अच्छा, आप वोट करने जा रहे हैं यहाँ पर, किन मुद्दों को ध्यान में रखेंगे, स्थानीय क्षेत्रीय क्या है?
Yeah. Uh, actually, it's uh, personal.
Personal, okay. आप क्या कहेंगे, किन मुद्दों को जहन में रखकर वोट डालेंगे, क्या कहेंगे आप?
एक्चुअली दोनों स्टेट और नेशनल दोनों को हम लोग ध्यान में रखेंगे।
हम्म हम्म स्टेट और नेशनल। आपका क्या नाम है?
मेरा नाम किरण गित्ते है। मैं अ, हमेशा Shiv Sena को ही मतदान करता
अच्छा, हम किसको वोट करेंगे वो नहीं पूछ रहे, किन मुद्दों को देखकर वोट करेंगे आप?
हूँ। पहले से आदत है अपने को यही
क्षेत्रीय मुद्दे, राष्ट्रीय मुद्दे, क्या मुद्दे, स्थानीय मुद्दे, क्या राष्ट्रीय मुद्दे?
राष्ट्रीय राष्ट्रीय मुद्दे।
तो देखा ज्यादातर लोगों का मूड यहाँ पर दिख रहा है कि राष्ट्रीय मुद्दे यहाँ पर उठाए जाएंगे। और भी कुछ लोग हमारे साथ मौजूद हैं, इनसे भी हम बात करेंगे। अ, आप वोट डालने जा रहे हैं, क्षेत्रीय मुद्दे, स्थानीय मुद्दे, क्या मुद्दों को ध्यान में रखकर वोट करेंगे?
और स्थानिक मुद्दे हमारे क्लस्टर के है जो शिंदे साहब कर रहे हैं, उस बारे में बहुत किशन नगर लोगों की अपेक्षा है कि जल्दी से जल्दी क्लस्टर बने और उसके ऊपर शिंदे साहब को लोग विश्वास रख के आज लोग वोटिंग कर रहे हैं।
हम्म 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 क्लस्टर मुद्दा है। आप कौन स्थानीय स्थानीय मुद्दे, इस चुनाव में कई नेता बाहर से भी आए, उन्होंने भी कई मुद्दे उठाए, उन मुद्दों को ध्यान में रखेंगे या स्थानीय मुद्दे?
स्थानीय मुद्दे ही मेन है। यहाँ पर तो क्लस्टर का साहब ने बात किया, जो बालाघाट साहब ने, वही मेन है, वही है, बाकी तो और।
हम्म तो, तो देखा आपने स्थानीय मुद्दा, इस चुनाव क्षेत्र में क्लस्टर एक बड़ा मुद्दा है रीडेवलपमेंट का, तो उसके लिए एकनाथ शिंदे विधानसभा में भी कई बार आवाज उठाते रहे, इनका ये कहना है। तो क्लस्टर यहाँ का मेन मुद्दा है, उस मुद्दे को लेकर इन्हें हक का घर चाहिए, खुद का घर चाहिए, इसके लिए इन मुद्दों को ध्यान में रखकर यहाँ पर वो वोटिंग करने वाले हैं। वहां पर भी देखिए धीरे एक एक कर यहाँ पर लोगों यहाँ पर पहुंच रहे हैं। आज का सबसे अहम दिन है, Maharashtra के इतिहास में यह पहला ऐसा चुनाव है जहां पर इस बार कई तरह के मुद्दे उठाए गए। इसके बाद करीब पांच उम्मीदवारों पर यहां पर हमले भी हुए। ये देखिए पूरी सुरक्षा व्यवस्था देखिए, यहाँ पर डॉग स्क्वाड भी आ चुका है, क्योंकि कुछ ही देर बाद यहाँ पर करीब नौ बजे बताया जाता है कि Maharashtra के मुख्यमंत्री एकनाथ संभाजी शिंदे अपने पूरे परिवार के साथ यहाँ पर मतदान के लिए पहुंचने वाले हैं। तो उससे पहले सुरक्षा व्यवस्था का जायजा लेने के लिए यहाँ पर तमाम पुलिसकर्मी यहाँ पर पहुंच चुके हैं। और आज का दिन Maharashtra के इतिहास में काफी अहम दिन है। आज चौदहवीं विधानसभा के लिए यहाँ पर वोट डाले जाने वाले हैं और Maharashtra के ग्रामीण इलाकों भी खबर आ रही है कि वहां पर भी इसी प्रकार की तैयारी और जोश यहाँ पर इस बार वोटिंग में दिख रहा है।
जी
अब सवाल यह है कि लोकसभा चुनाव में जो आंकड़ा आया था पूरे Maharashtra के वोटिंग का, क्या उसे भी क्रॉस किया जाएगा? इस पर सभी की निगाहें लगी हुई है।
ठीक है, ओके विनोद, आप Thane पर नजर बनाए रखिएगा। और Maharashtra में इस बार का चुनाव है भी सबसे अलग और दिलचस्प।